Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में गंगा एक्सप्रेसवे के बारे में जानेंगे। So let us start. Ganga expressway का निर्माण भारत के Uttar Pradesh राज्य में होने वाला है। इसकी कुल लंबाई पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर है। ये देश का दूसरा सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होगा और ये छः लेन चौड़ा होगा। आवश्यकता के अनुसार इसे आठ लेन भी किया जा सकता है। यूपी सरकार ने घोषणा की है कि इस प्रोजेक्ट के लिए 80 परसेंट ज़मीन पहले ही अधिग्रहण कर ली गई है। इस प्रोजेक्ट में करीब छत्तीस हज़ार करोड़ रुपए की लागत आने की संभावना है। गंगा एक्सप्रेसवे Meerut ज़िले में NH-334 पर बिजौली गांव को Prayagraj ज़िले के NH-19 पर Judapur Dandu गांव से जोड़ेगा। ये Uttar Pradesh के बारह जिलों को पश्चिम से पूर्व की ओर जोड़ेगा। बारह जिलों में Meerut, Hapur, Bulandshahr, Amroha, Sambhal, बदायूं, Shahjahanpur, Hardoi, Unnao, Raebareli, Pratapgarh और Prayagraj है और इसमें 519 गांव जुड़ेंगे। इस प्रोजेक्ट को बनाने का काम Uttar Pradesh एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण द्वारा किया जा रहा है। ये एक राज्य में एक्सप्रेसवे परियोजनाओं को विकसित करने के लिए Uttar Pradesh सरकार द्वारा स्थापित एक प्राधिकरण है। Uttar Pradesh expressway industrial development authority का मुख्यालय गोमती नगर, लखनऊ, भारत में पर्यटन भवन में स्थित है। इस एक्सप्रेसवे की कुछ इम्पोर्टेंट बातें हैं। पहला ये कि ये गंगा एक्सप्रेसवे छः लेन का होगा, हालांकि ज़रूरत पड़ने पर इसे आठ लेन तक बढ़ाया जा सकता है। ये एक्सप्रेसवे Meerut के बिजौली गांव के पास से शुरू होकर Prayagraj के जुदाईपुर दांडू गांव में समाप्त होगा और साथ ही यहाँ दो मुख्य toll plaza होंगे जो Meerut और Prayagraj में बनेंगे। toll plaza उसे कहते हैं जो सरकार द्वारा बनाए गए राष्ट्रीय राजमार्ग में हुए खर्च की राशि उस राजमार्ग में प्रवेश करने के दौरान जो रोड टैक्स चुकाना होता है और ये टैक्स जहां चुकाया जाता है उस जगह को toll plaza कहते हैं। ये एक्सप्रेसवे भविष्य में दिल्ली और Prayagraj के बीच की यात्रा के समय को 10 से 11 घंटे से घटाकर सिर्फ 6 से 7 घंटे करने की उम्मीद है। इस एक्सप्रेसवे पर गंगा नदी और रामगंगा नदी पर दो पुल का निर्माण किया जाएगा।
और इस वे के निर्माण में 126 छोटे पुल, 28 फ्लाईओवर और 8 डायमंड इंटरचेंज होंगे। इसके अलावा एक रेलवे ओवरब्रिज का भी निर्माण होगा, जिसकी चौड़ाई 120 मीटर होगी। और भारतीय वायुसेना के उपयोग के लिए सुल्तानपुर ज़िले में गंगा एक्सप्रेसवे पर एक एयरबेस का निर्माण किया जाएगा। इस एक्सप्रेसवे को 120 किलोमीटर प्रति आवर की गति के अनुसार डिजाइन किया जा रहा है। और पशुओं और स्थानीय लोगों की आवाजाही पर रोक लगाने और उनकी सुरक्षा के लिए इस पर किनारे पर कंक्रीट की चार दीवारियों का निर्माण किया जाएगा। और इस एक्सप्रेसवे में नई नई टेक्नोलॉजी का भी यूज किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट का कुछ काम शुरू हो गया है और कोरोना की वजह से इस प्रोजेक्ट में काफ़ी डिले हो गई थी, लेकिन अब इसमें तेज़ी आ गई है। उम्मीद किया जा रहा है कि 2023 तक ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो ये थी गंगा एक्सप्रेसवे से जुड़ी कुछ important information. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.